Job education में आप सभी का स्वागत है एक बार फिर। आज जो हमारा विषय है एक ऐसी स्टोरी के ऊपर है, एक ऐसी कहानी जो सत्य घटना पर आधारित है और मुझे लगा कि यह बात आप लोगों के साथ शेयर करना चाहिए, जिससे कि बहुत लोग उन परेशानी में फंसने से बच सकते हैं। मैं फेल हो गया, मेरा पैसा व दोनों पैसा व समय दोनों नुकसान हुआ। शायद मैं पहले सोच पाता तो आज ये स्थिति नहीं होती। आज हम बात करेंगे इसी पर। आज हमारा चर्चा का विषय यही है। यह बात उस लड़के की है जो बड़ी उम्मीद के साथ, बहुत ही एनर्जी के साथ गया कुछ सीखने के लिए, कुछ करने के लिए, लेकिन नतीजा क्या निकला, वह फेल हो गया। समय भी बर्बाद हुआ, पैसा भी बर्बाद हुआ और आज बेरोजगार बनकर वह घूम रहा है। जी हाँ, उसका नाम न लेते हुए मैं उसकी स्टोरी आपके सामने और उसके साथ घटित हुई घटनाओं को मैं आपके साथ शेयर करना चाहता हूँ। एक गरीब लड़के के साथ क्यों हुआ, आखिर वह उसके साथ समय भी उसका गया, पैसा भी गया, ऐसा क्यों? चलिए इस पे हम बात करते हैं। फेल होने के कारण क्या है? जब भी कोई इंसान फेल होता है तो निश्चित रूप से उसके जीवन में दो तरह की परिस्थितियां आती हैं। पहली परिस्थितियां कि जो हम सोच के जा रहे हैं और उसके अकॉर्डिंग यदि मैं उसके अनुसार कार्य नहीं कर पाया तो हम फेल हो जाते हैं, अर्थात असफल हो जाते हैं। दूसरा कि हमसे जो वादा किया गया वह वादा पूरा नहीं किया गया या किसी दूसरे व्यक्ति के द्वारा हमें धोखा दिया गया। <coughs> इस घटना में दो पक्ष है। पहला पक्ष जो बहुत ही उम्मीद और विश्वास के साथ जाता है, दूसरा पक्ष उसे सफल होने का वादा करता है, उसे सफलता दिलाने का की गारंटी देता है, लेकिन कहीं ना कहीं दोनों लोगों से चूक होती है और नतीजा होता है फेल, फेल और परेशानी। हम यदि हम कुछ बातों पे चर्चा करें, यदि आप फेल होने से बचना चाहते हैं तो इन बातों पे जरूर विचार करें। बिना सोचे समझे कोई कार्य न करें। कार्य की शुरुआत करने से पहले आप उसकी पूरी तैयारी व जानकारी जरूर हासिल कर लें। जिस कार्य को करने का निर्णय लिया है उसका भविष्य क्या है और उस कार्य में आपकी रुचि है या नहीं। कभी किसी के बहकावे में आकर निर्णय न लें। मैं इस घटना को शुरू करता हूं। बिहार प्रदेश का बिहार प्रदेश का मुजफ्फरपुर जिला मुजफ्फरपुर जिला का एक लड़का बारहवीं पास करने के बाद से दिल्ली रवाना होता है, एक उम्मीद लेकर, एक सोच लेकर कि शायद मेरी ज़िंदगी बहुत ही बेहतर हो जाएगी। मैं जिस चीज़ की पढ़ाई करने जा रहा हूँ उस पढ़ाई के बाद हमारी लाइफ बहुत ही बेहतर हो जाएगी। जी हाँ, वह लड़का बारहवीं पास करने के बाद से वहाँ पे जाता है और एक प्राइवेट इंस्टीट्यूट में जाने के बाद, प्राइवेट जो ट्रेनिंग का काम कराती है, जो प्रिपरेशन का काम कराती है, तैयारी का कार्य कराती है, उसमें जाकर वह दाखिला लेता है। उसकी पढ़ाई शुरू होती है, उसकी पढ़ाई शुरू होती है और 15 से 20 दिनों तक उसकी लगातार पढ़ाई होती है और कोर्स पूरा हो जाता है। कोर्स पूरा होने के बाद वह एग्ज़ाम देता है। एग्ज़ाम देने के बाद जो result आता है वह काफ़ी चौंकाने वाला आता है, क्योंकि उस परीक्षा के तीन पेपर हैं और वह तीनों पेपर में पूरी तरह से फेल हो चुका होता है। जब उसने इस बात को जानने की कोशिश किया कि आखिर मैं फेल क्यों हुआ, तो वहाँ पे उन लोगों ने बताया कि आपने पेपर को सही तरीके से राइट नहीं किया था, इस वजह से आप फेल हो गए और जब आप फेल हो गए तो हमने जो कुछ भी आपसे वादा किया था वह सारे वादे समाप्त हो जाए। अर्थात सब मिला के लड़का, वह लड़का ये समझ चुका था कि मेरा पैसा बर्बाद हो चुका है, मेरा समय बर्बाद हो चुका है, वह वापस नहीं हो सकता है। वह वहाँ से वापस आता है और अपने घर आकर के सारी बात को किसी से कह नहीं पाता, वह खुद घुटता रहता है, मैं क्या करूँ, कैसे करूँ। उन बात को सोच सोच कर आखिर ऐसा लोग क्यों कर सकते हैं, ऐसा मेरे साथ लोगों ने क्यों किया। तो यह बात सोचते सोचते अचानक उससे उसकी मुलाकात एक दिन मुझसे होती है और उस दौरान मैंने उससे पूछना शुरू किया, वह बताना शुरू किया। उस लड़के ने एक प्रश्न किया कि सर, मेरी गलती क्या थी? क्या मैंने आपके ऊपर भरोसा किया, यही मेरी गलती है? क्या मैं बहुत उम्मीद के साथ आपके पास आया कि आप मेरी परेशानियों को अंत कर देंगे, आप मुझे रास्ता दिखाएंगे, आप मुझे मार्ग दिखाएंगे, और उसके बाद आपने मुझसे धोखा किया, आखिर मैंने क्या बिगाड़ा था? मेरे साथ इस तरह से न जाने उसके कितने प्रश्न थे और एक-एक प्रश्न सुनकर मैं काफ़ी आश्चर्यचकित था। मैं यहाँ पे उस इंस्टीट्यूट का नाम नहीं बता रहा हूँ, उस लड़के का नाम नहीं बता रहा हूँ, क्योंकि मेरा मकसद किसी व्यक्ति विशेष इंस्टीट्यूट या किसी भी ऐसे प्रतिष्ठान को नुकसान पहुंचाना नहीं है, बल्कि उन लोगों को, उन स्टूडेंट्स को या ऐसे लोगों को जो सपने लेकर जाते हैं और सपने टूट जाते हैं, उन्हें आगाह करने की है कि वह सोचें, समझें और तब निर्णय लें, ताकि उन्हें इस तरह का सामना न करना पड़े। जब इस बातों को, इस पूरी चर्चा के दौरान जब मैंने उस लड़के से सारी बात को सुना और समझा, तो मैंने एनालिसिस किया और जब उसकी केस को स्टडी किया तो मैंने पाया, मैंने बताया कि कमी कहाँ कहाँ थी। पहली बात कि आप जहाँ भी गए थे, मैंने उस लड़के से पूछा क्या आपने पहले इसकी सारी जानकारी ले लिया था? उस लड़के ने कहा जी हाँ, मुझे सारी जानकारी मिल चुकी थी, मुझे सभी बातें, बातों की जानकारी पूरी तरह से मिल चुकी थी।
मुझे जॉब देने का भी वादा किया गया, मुझे नौकरी देने का वादा किया गया। पैसे की जब बात आई तो इस पंद्रह दिनों के अंदर उस स्टूडेंट के लगभग एक लाख पच्चीस हज़ार रुपये खर्च हो चुके थे। नतीजा क्या हुआ कि वह फेल हो चुका था। वह कोर्स जो भारत से अलग देश में जाकर, अर्थात गल्फ कंट्री या अब्रॉड में जाकर काम करने की इच्छा रखता था, इस पर्पज से उसने कोर्स किया। जब ये बात उससे पूछा गया कि जब आपको मालूम था कि बिना अनुभव के और बिना ये सारी चीज़ों की आपने कोर्स में दाखिला क्यों लिया, आपने पूरी तरह से जांच पड़ताल क्यों नहीं किया, उस लड़के ने कहा, सर यह बात जो हमारी चल रही थी, दो महीने की जांच करने के बाद से मुझे इतने फ़ोन कॉल्स आने लगे, मुझे इतने मोटिवेट कर दिया गया कि बस सर आप ज्वाइन करिए, क्लास करिए, कोर्स पूरा करिए, उसके बाद नौकरी आपके हाथ में होगी। लेकिन ऐसा नहीं हुआ। तो जब मैंने कहा कि गलती तो आपकी भी है, आपने ऐसा क्यों यकीन कर लिया कि अगर हमको मैंने कोर्स किया और कोर्स के बाद ही अगर मुझे नौकरी मिल जाए तो शायद देश की नहीं पूरे विश्व की बेरोजगारी स्वतः ही समाप्त हो जाएगी। हर आदमी पैसा फेंकेगा, कोर्स करेगा और नौकरी ले लेगा, लेकिन ऐसा होता नहीं है। दुनिया में सभी लोग कोर्स करते हैं, दुनिया में सभी लोग पढ़ाई करते हैं, दुनिया में सब लोग कुछ न कुछ विशेष हुनर रखते हैं, काबिलियत रखते हैं। उसके बाद भी उन काबिलियत के बीच उनका एक कंपटीशन होता है, एक टेस्ट होता है और उस टेस्ट के बाद उनको कार्य करने का मौका मिलता है और सफलता मिलती है। खैर बहरहाल जो भी जो कुछ भी हुआ तो आपको एक सीख मिला। लोग, कुछ लोग ऐसे समझ जाते हैं और कुछ लोग जैसे आपके साथ जो हुआ, मेरी सहानुभूति आपके साथ है, लेकिन मैं क्या कर सकता हूँ? हाँ, ये ज़रूर कर सकता हूँ कि आपको आगे के लिए मैं आपको कुछ सजेस्ट कर सकता हूँ। अब आपको करना क्या है, डेढ़ लाख रुपए खर्च किया आपने, भाई रहना खाना सब मिलाकर लगभग आपने डेढ़ लाख रुपए खर्च कर दिए और खर्च करने के बाद से आपको ये सबक मिला है, तो जाहिर सी बात है कि जीवन भर यह सबक आपको याद रहेगा और <coughs> उसके साथ आप आगे, अब जब आगे कोई भी काम करेंगे उसमें आप फेल नहीं होंगे। कभी भी किसी के बहकावे में आकर कोई निर्णय न लें, न किसी की बातचीत करने में निर्णय लें। आप खुद सोचें, दुनिया के किसी भी कॉलेज में एडमिशन लेने से पहले, दुनिया के किसी भी इंस्टीट्यूशन में जाने के पहले आप बिल्कुल पूरी तरह से सोच लें, समझ लें कि क्यों करने जा रहे हैं, क्योंकि उसके बाद किसी की जिम्मेदारी नहीं बनती है। आपका जब वक्त निकल जाएगा, आपका समय निकल जाएगा, तो फिर हाथ मलने के सिवा आपके पास कुछ नहीं बचता है। तो हमेशा इस बात को ध्यान रखें। इस स्टूडेंट्स के साथ जो घटना घटी बारहवीं पास करने के बाद से, तो पहले पहली बात आती है कि वह लड़का बारहवीं पास किया था और उसे दुनियादारी की जानकारी नहीं थी। उसे इस बात का बिल्कुल आभास नहीं था कि यह दुनिया कदम कदम पे लोगों को धोखा देने का कार्य करती है, ठगने का कार्य करती है। तो ये इस बात की जानकारी नहीं थी। वह जब गया तो उसके दिमाग में यह बात थी कि यह हम किसी सरकारी इंस्टीट्यूट में जाते हैं, जबकि आज बहुत से ऐसे इंस्टीट्यूट हैं जो प्राइवेट हैं और उनसे सरकार से कोई लेना देना नहीं होता है। हाँ, सरकार उनको लाइसेंस देती है, सरकार उनको रजिस्ट्रेशन देती है, लेकिन कोई जिम्मेदारी नहीं लेती है। आप अपने मन से पढ़ने जाते हैं, एक तरह की यह प्राइवेट कोचिंग होती है। तो किसी भी प्राइवेट कोचिंग में आप पढ़ाई करने के बाद आप ये नहीं कर सकते कि मेरा आपने समय नुकसान कर दिया, कुछ भी नहीं कर सकते, क्योंकि आप ये सब जान करके एडमिशन लेते हैं और आप एग्रीमेंट साइन कर लेते हैं। जिस कार्य को करने का निर्णय आपने लिया है उसके बारे में आप जरूर सोचिए, उसका भविष्य क्या है और उस कार्य में आपकी रुचि है कि नहीं। अगर कार्य में रुचि है, गलत रास्ता चयन किया तो थोड़ी बहुत परेशानी आए, वो आप संभल सकते हैं। लेकिन अगर कार्य में आपको बिल्कुल रुचि नहीं है, उस ट्रेनिंग में, उस पढ़ाई में, उस नौकरी में आपकी रुचि नहीं है, तो निश्चित रूप से आप उस काम को नहीं कर सकते हैं। कभी किसी के बहकावे में आकर कार्य न करें। यदि इन चार बातों को ध्यान में रखते हैं तो मेरा वादा है आपसे, जीवन में आप कभी फेल नहीं होंगे। कभी भी कोई जरूरी नहीं है कि जो कोई अल-, अगला कर रहा है, दूसरा कोई व्यक्ति कोई कार्य कर रहा है तो वह आपसे बेहतर कर रहा है। आप बेहतर कर सकते हैं, आप हर एक व्यक्ति से अच्छा बेहतर कार्य कर सकते हैं। आप में वो काबिलियत है, आप में वो क्षमता है, आप कुछ भी कर सकते हैं। आप कभी भी किसी भी व्यक्ति से अपने आप को कम न आंकें और ना ही कम समझें। आप में वो क्षमता है, आप में वो हुनर है, आप में वो काबिलियत है कि आप कुछ भी कर सकते हैं और आप बेहतर कर सकते हैं। तो आप किसी के मोहताज नहीं हैं। आप आगे बढ़िए, सोचिए, समझिए क्या करना है। यदि आप वास्तव में फेल होने से बचना चाहते हैं तो इन बातों को जरूर रख, ध्यान रखें। पहला कार्य क्या करना है, बिना सोचे समझे कोई कार्य नहीं करना है। कार्य की शुरुआत करने से पहले आप उसकी पूरी तैयारी जरूर कर लें और जानकारी भी हासिल कर लें। जैसे कि जिस कार्य में को करने जा रहा हूं उसका स्कोप क्या है, इस कार्य को करने के बाद result क्या आएंगे, यदि फेल होते हैं तो क्या हम करेंगे, पास होते हैं तो क्या होगा। इन तमाम बातों का निर्णय लेने का राइट आपके पास है, आप उसको समझें। जिस कार्य को करने का निर्णय लिया है उसके बारे में पूरी तरह से जानकारी लें। और दूसरी बात, that is the most important things, जो है कभी भी किसी के बहकावे में आकर, किसी की बात में आकर, किसी के फ़ोन कॉल से, कोई बार-बार फ़ोन करता है, इसमें मोटिवेट होकर के आप कभी भी निर्णय न लें, क्योंकि यह नुकसानदायक हो सकता है। सफल होने के लिए यदि आप और चाहते हैं कि मैं सफल हूं, मैं कभी असफल न होने पाऊँ, मुझे कोई परेशानी न हो, मैं फेल न होने पाऊँ, तो ज़रा इन बातों को भी गौर करिए। यहाँ भी कुछ पॉइंट्स हैं, अगर इन बातों को आप ध्यान रखते हैं तो फिर दुनिया में कोई भी आपको व्यक्ति फेल नहीं कर सकता। सफलता प्राप्त करने के लिए आवश्यक है कि हम सबसे पहले अपनी कमियों को जानने की कोशिश करें। जी हाँ, अपनी कमियों को जानने की कोशिश करें, ना कि दूसरों पर दोष लगाने की कोशिश करें और उसे दूर कर करें। सफलता खुद ब खुद आपके पास चली आएगी। उस लड़के की बात अगर हम करें तो उस लड़के ने भी यह एक गलती किया था। अगर आपको इंग्लिश नहीं आती है तो आप इंग्लिश का पेपर देने क्यों चले गए? जरा सोचिए, मुझे हिंदी आती है, मुझे पंजाबी आती है, मुझे बांग्ला आता है और मैं उसमें कंफर्टेबल हूँ। मुझे इंग्लिश में पेपर मैंने नहीं दिया, तो अगर मैं जो पढ़ाई करने जा रहा हूँ सिर्फ बात करके चला गया और मुझे पेपर वहाँ लिखना था इंग्लिश में, नतीजा क्या हुआ, मैं फेल हो गया। तो उस लड़के ने भी वह यह गलती किया था कि यह जानते हुए भी कि ये सारी चीज़ें या तो जानकारी ना हो उसे या जानबूझकर उसने यह गलती किया जिसका नतीजा असफलता मिली। अपनी काबिलियत को प्रतिदिन इम्प्रूव करने की कोशिश करें। आप जहां भी हैं, जो भी हैं, जो कुछ भी जानते हैं, अपने आप को बेहतर बनाने की कोशिश करें। दुनिया का कोई भी इंसान परफेक्ट नहीं होता है, दुनिया का कोई भी एक्सपर्ट परफेक्ट नहीं होता है, उसे इम्प्रूवमेंट की ज़रूरत होती है। हमेशा कोशिश करनी चाहिए कि हम अपने आप को बेहतर बनाने कैसे बनाएं और अपने आप से कंपटीशन करें। जब अपने आप से आप कंपटीशन करेंगे, अपने अपना ही रिकॉर्ड तोड़ेंगे, तो निश्चित रूप से जो कार्य आप करेंगे उसमें एक बहुत ही सरप्राइजिंग result आपको मिलेगा और फिर आपको फेल करने वाला कोई भी नहीं होगा। <coughs> अक्सर कहने में आता है, सुनने में आता है, आत्मविश्वास के साथ काम करिए। क्या कभी सोचा है आपने कि आत्मविश्वास कब आता है? क्या आत्मविश्वास किसी बाजार से जाकर हम खरीद के लाने वाली वस्तु है? क्या आत्मविश्वास किसी से उधार लेने वाली वस्तु है? जी नहीं। कहना बहुत आसान है, लेकिन उसके अगर कारण को हम जाएं और उसके बीच आ, उसके जड़ों में जाएं और सोचें कि आखिर आत्मविश्वास कब बढ़ता है, तो हम ये पाते हैं कि जब जैसे जैसे हमारे अंदर कमियां दूर होती जाएंगी वैसे वैसे खुद ब खुद आत्मविश्वास बढ़ता जाएगा। यदि कमियां दूर नहीं होंगी तो निश्चित रूप से कभी आत्मविश्वास नहीं बढ़ सकता। वैसे आपका आत्मविश्वास तभी बढ़ेगा जब आप अपनी कमियों को दूर करेंगे, अपने आप को बेहतर करेंगे। ठीक उसी तरह से एक लड़का जो एग्जाम में बहुत ही तैयारी किया और परीक्षा देने गया, पेपर देखता है और पेपर देखने के बाद से वो बहुत खुश होता है कि सारे क्वेश्चंस तो मैं सॉल्व कर लूँगा, ये सब मैं जानता हूँ।
ठीक वहीं एक दूसरा स्टूडेंट भी बैठा है, वो पेपर पढ़ते ही सिर पे हाथ लगा लेता है और सोचने लग जाता है कि काश मैं भी पढ़ा होता, क्योंकि उसने पढ़ा ही नहीं तो उसका आत्मविश्वास वहाँ पे क्या करेगा। नतीजा आपके सामने है। जिसने पढ़ा, जिसने अपने उस चीज़ को सीखा, जिसने अपनी कमियों को दूर किया, वह जीवन में सफलता पाया। जिसने नहीं किया, हमेशा गलत कार्य किया, हमेशा कुछ ऐसे रास्तों को अपनाया जिससे शॉर्टकट के रास्तों को अपनाया, तो निश्चित रूप से आपको परेशानियों का सामना करना पड़ेगा। तो सफल होने के लिए इन बातों को जरूर ध्यान रखें। जिसने भी इसको माना वह इतिहास रचा है, जिसने भी इन बातों को समझा है वह इतिहास कायम किया है। जैसे कि एक बहुत ही पॉपुलर एग्जाम्पल मैं आपको बताता हूँ। महात्मा गांधी मीठा खाने के बहुत शौकीन थे, वह गुड़ बहुत ज़्यादा खाया करते थे। एक दिन एक महिला ने उनसे कहा, मेरा बेटा बहुत मीठा खाता है, वह नहीं मान मान रहा है, जिससे कि वह बीमार हो गया। डॉक्टर ने मना किया कि यदि इसी तरह से यह मीठा खाता रहा तो इसका स्वास्थ्य और ख़राब हो सकता है, यदि आप इसे समझाएं तो यह मान जाए। गांधी जी ने तीन दिन बाद आने की बात कही। महिला सोचने लगी कि आज इन्होंने क्यों नहीं कहा। महिला ने सोचा कि चलो कोई बात नहीं, तीन दिन बाद वापस आते हैं। तीन दिन बाद वह महिला वापस आई तो गांधी जी ने उस बच्चे से कहा, बेटा यह जीवन बहुत ही अनमोल है, मीठा खाना तुम्हारे स्वास्थ्य के लिए ठीक नहीं है, यह हानिकारक है, इसे छोड़ दो। और वह लड़का वादा किया और वह मान गया। अब उसकी माँ ने प्रश्न किया, बापू यह बात उस दिन भी कह सकते थे? तो गांधी जी ने कहा कि उस समय मैं खुद मीठा खाता था, अब मैंने छोड़ दिया। तो यहाँ देखिए, यदि मैं उस समय कहता कि यह मेरी बात नहीं मानता, लेकिन मैंने अपना सुधार किया और फिर दूसरों को सुधार करने का निवेदन किया, तो शायद मेरी बात प्रभावशाली होगी और मैं दूसरों को सही रास्ता दिखाने में सक्षम हो पाऊंगा और अपने आप को समर्थ महसूस करूंगा। उम्मीद है कि मैं आपको समझाने में कामयाब होऊंगा या नहीं ये मैं नहीं जानता, लेकिन मेरी कोशिश है आपका एक एक पल, आपका एक एक पैसा बहुत ही महत्वपूर्ण है। आपके गार्जियंस, आपके घर वाले बहुत मेहनत से एक एक पैसा इकट्ठा करते हैं, तो मुझे मेरा मकसद यही है कि आपका पैसा बर्बाद ना हो और आप जो कुछ भी करें आपको उसमें सफलता मिले। इसी के साथ आप सभी से हम इजाज़त चाहेंगे। नेक्स्ट वीडियो में पुनः किसी नए सब्जेक्ट के साथ मैं आपके साथ आऊँगा, आपसे मुखातिब होऊंगा। तब तक के लिए इजाज़त दीजिए। Wish you all the best. Thank you for learning, thank you for watching.